हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो इस WhatsApp नंबर पर मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहां पर देख सकते हैं इनकी फिंगर्स की जो लंबाई है काफी अच्छी नजर आ रही है। बेस फैलेंजेस फिंगर्स के काफी थिक नजर आ रहे हैं। यहां से आप आइडिया लगा सकते हैं बेस फैलेंजेस से काफी थिक फिंगर्स हैं जो इंडिकेट करती हैं काफी अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना। उसी के साथ साथ कुछ खड़ी रेखाएं आपको इनके सभी फिंगर्स के मिडल फैलेंजेस के ऊपर क्लियरली नजर आ रही होंगी। ऐसी रेखाओं का होना बहुत ही पॉजिटिव माना जाता है। ऐसे व्यक्ति बहुत ही मिलनसार स्वभाव के होते हैं, दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाली नेचर इनकी रहती है। फिंगर्स की लंबाई की अगर हम बात करें तो आप यहां पर देख सकते हैं इनकी फिंगर्स काफी अच्छी लेंथ में नजर आ रही हैं। शनि फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट है और काफी अच्छी लंबाई में है, जिसकी वजह से नेटिव काफी हार्ड वर्किंग तो होता ही है, साथ ही साथ डिसिप्लिन्ड टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है। डिसिप्लिन को फॉलो करने वाली नेचर, न्यायप्रिय और अनुशासन प्रिय पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है। अगर हम बात करें इनकी गुरु फिंगर की तो आप देख सकते हैं गुरु फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट है, अच्छी लंबाई में नजर आ रही है। और अगर हम कंपेयर करते हैं गुरु फिंगर की लंबाई को सूर्य फिंगर से, तो यह फिंगर सूर्य फिंगर से भी ज्यादा लंबी नजर आ रही है। गुरु फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव की स्ट्रॉन्ग लीडरशिप क्वालिटीज को दर्शाता है। ऐसे व्यक्ति की लीडरशिप क्वालिटीज तो अच्छी रहती हैं, साथ ही साथ ऐसा व्यक्ति काफी स्पिरिचुअल माइंडेड होता है, काफी अच्छी नॉलेज ऐसे व्यक्ति की रहती है और स्पिरिचुअलिटी का लेवल भी काफी अच्छा रहता है। तो ओवरऑल बृहस्पति फिंगर यहाँ पर बहुत ही पॉजिटिव नजर आ रही है। बात करते हैं इनकी सूर्य फिंगर की। यहाँ पर मीडियम साइज में इनकी सूर्य फिंगर, लेकिन बहुत ज्यादा वीक इसको हम नहीं कहेंगे। सूर्य फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट है, क्रिएटिविटी का लेवल अच्छा रहेगा, आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर स्ट्रांग रहती हैं। और साथ ही साथ जिन लोगों की यह फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट होती है वो एक अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में भी कामयाब रहते हैं।
आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनकी मरकरी फिंगर को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मरकरी फिंगर हल्की सी लो सेट नज़र आ रही है, थोड़ा सा नीचे से शुरू हो रही है। अगर हम बाकी फिंगर्स के मुकाबले आप देखोगे तो यह फिंगर थोड़ा सा नीचे से शुरू होने की वजह से सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज तक नहीं पहुँच पा रही, थोड़ी सी नीचे रह रही है यह फिंगर, लेकिन लंबाई में इस फिंगर में कोई भी कमी नहीं है। लंबाई में यह फिंगर अच्छी नज़र आ रही है, जिसकी वजह से कम्युनिकेशन स्किल्स इनके अच्छे रहने वाले हैं। कैलकुलेशंस करने की काबिलियत स्ट्रांग रहती है ऐसे व्यक्ति की जिनकी यह फिंगर लंबाई में अच्छी हो, लेकिन लो सेट होने की वजह से शाई टाइप की नेचर रहने की संभावना भी रहेंगी, थोड़ा सा शर्मीला स्वभाव रहने की संभावनाएँ भी इनकी मरकरी फिंगर इंडिकेट कर रही है। फिंगर्स में हल्के गैप नज़र आ रहे हैं। आप यहाँ पर देखोगे एक हल्का गैप और इवन इस एरिया में और इन दोनों फिंगर्स के बीच में हल्का गैप, और उसी के साथ साथ खास तौर पर इनकी मरकरी और सूर्य फिंगर के बीच में भी आपको क्लियर गैप नज़र आएगा। इस तरह के गैप्स का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव का स्वभाव थोड़ा खर्चीला रहेगा। ऐसे व्यक्ति धन को थोड़ा सा अधिक खर्च करने वाले होते हैं, जिस वजह से कई बार धन की तंगी का सामना भी इनको करना पड़ता है। लेकिन उसी के साथ साथ मरकरी फिंगर और सूर्य फिंगर के बीच में गैप का होना यह भी इंडिकेट करता है कि ऐसे नेटिव काफ़ी इंडिपेंडेंट स्वभाव के होंगे और ऐसा व्यक्ति जिनकी इन दोनों फिंगर्स में गैप होता है थोड़ा सा जिद्दी भी होता है, जिद्दी नेचर रहने की संभावनाएँ इस तरह की गैप होने की वजह से रहती हैं। आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देखेंगे इनका मरकरी यहाँ पर हल्का सा लो सेट, जबकि इनका सूर्य माउंट, शनि माउंट और गुरु माउंट तीनों को अच्छी स्पेस यहाँ पर मिलती हुई नज़र आ रही है। जैसे मैंने आपको बताया, मरकरी माउंट का लो सेट होना थोड़ी शाई नेचर देता है, लेकिन ये माउंट ज़्यादा वीक नहीं है, क्योंकि यहाँ पर आपको यह माउंट उभरा हुआ नज़र आएगा। अगर आप कंपेयर करोगे इनके बाकी माउंट से, तो गुरु माउंट और मरकरी माउंट दोनों स्ट्रांग हैं, उभरे हुए हैं, जबकि इनका शनि, इनका सूर्य माउंट और इनका शनि माउंट ये दोनों आपको अंदर की तरफ़ दबते हुए भी नज़र आ रहे होंगे। तो मरकरी माउंट का उभरा हुआ होना नेटिव के बिज़नेस एक्यूमेन को स्ट्रांग करता है। ऐसे व्यक्ति बिज़नेस के ज़रिए भी धन कमा सकते हैं। बेशक ऐसा व्यक्ति जॉब में भी बहुत अच्छा होता है जिनके हाथ में शनि रेखा होती है। यह शनि रेखा है, अगर यह एक रेखा हाथ में मौजूद हो तो ऐसे व्यक्ति की जॉब करने की जो प्रोबेबिलिटी है वो ज़्यादा रहती है। लेकिन अगर मरकरी अच्छा हो तो ऐसा व्यक्ति जॉब के साथ साथ भी बिज़नेस कर सकता है। तो यहाँ पर आपको एक रेखा नज़र आएगी जिसको हम मरकरी लाइन कहते हैं।
ये ब्रोकन है, जिसकी वजह से बिज़नेस करने में दिक्कतें आ सकती हैं, लेकिन बिज़नेस एक्यूमन इनका स्ट्रांग रहेगा। अब आप देख सकते हैं इनके सूर्य पर्वत को, यह जो एरिया है हल्का सा आपको दबता हुआ नज़र आएगा। सूर्य माउंट का दबना लाइफ में यश को कम करता है। ऐसे व्यक्ति दूसरों की कितनी भी मदद कर लें, कित, कितनी भी भलाई के काम कर लें, बदले में रिवार्ड नहीं मिल पाता जब यह माउंट दब रहा हो। तो यहाँ पर कुछ इस तरह की प्रॉब्लम्स का सामना इनको अपनी लाइफ में करना पड़ सकता है। लेकिन सूर्य जो फिंगर है अच्छी लंबाई में है और यहाँ पर आपको खड़ी रेखाएँ भी नजर आ रही होंगी, जिसकी वजह से मल्टीटास्किंग पर्सनैलिटी भी रहेगी। और इस तरह की सूर्य रेखा हाथ में होने से एक अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में ऐसे व्यक्ति कामयाब रहते हैं। शनि की बात की जाए तो यह एरिया आपको अंदर की तरफ धंसा हुआ नजर आएगा, दबता हुआ नजर आएगा, जिसकी वजह से मेहनत बढ़ जाती है लाइफ में। लेकिन अच्छी चीज क्या है कि शनि रेखा हाथ में मौजूद है। शनि रेखा का हाथ में होना यह दर्शाता है कि नेटिव को उसकी मेहनत का फल भी जरूर मिलेगा। बेशक थोड़ी डिले हो सकती है, लेकिन यह रेखा होने से नेटिव को भाग्य का साथ मिलता है और ऐसे व्यक्ति के किए गए कर्मों का जो अच्छा फल है वो उसे जरूर मिलता है। तो हाथ में भाग्य रेखा का होना इनके लिए बहुत ही पॉजिटिव। भाग्य रेखा आप देखेंगे यहाँ से शुरू हो रही है, कुछ इस तरह से ऊपर की तरफ और आगे ओवरलैप होकर शनि पर्वत तक पहुँचती हुई नजर आ रही है। बात करेंगे इनके गुरु पर्वत की। आप देख सकते हैं यहाँ पर यह जो एरिया है बहुत ही अच्छा और उभरा हुआ है, जिसकी वजह से ज्ञानवान पर्सनैलिटी रहती है, नॉलेजेबल ऐसे व्यक्ति रहते हैं और साथ ही साथ स्पिरिचुअल टाइप की नेचर। जैसे हमने इनके गुरु फिंगर को देखा कि काफी अच्छी लंबाई में है, जिस वजह से लीडरशिप क्वालिटी तो स्ट्रांग रहेंगी, साथ ही साथ नॉलेज की वजह से समाज में काफी अच्छा मान सम्मान पाने में भी ऐसे व्यक्ति कामयाब हो जाते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक खड़ी रेखा नजर आएगी, इनकी माइंड की लाइन से निकलकर ऊपर की तरफ बढ़ती हुई। इस तरह की रेखा को हम प्रोग्रेस लाइन का नाम देते हैं और यहाँ पर इस रेखा का होना काफी पॉजिटिव माना जाता है। ऐसे व्यक्ति लाइफ में काफी अच्छी तरक्की करने में कामयाब रहते हैं। बात करते हैं इनकी मेजर लाइंस की, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी हार्ट लाइन बिल्कुल स्ट्रेट है। हार्ट लाइन यहाँ से शुरू होकर सीधा इनके गुरु पर्वत तक पहुँचती हुई। बहुत ही प्रैक्टिकल पर्सनैलिटी रहेगी, लेकिन साथ ही साथ दिल के बहुत अच्छे होते हैं ऐसे इंसान जिनकी हार्ट लाइन गुरु पर्वत तक पहुँच जाए। ऐसे व्यक्ति दूसरों की हेल्प करने वाले होते हैं, सिंपैथेटिक नेचर के होते हैं, लॉयल एंड ऑनेस्ट होते हैं। तो ये क्वालिटीज इनके भीतर रहेंगी इस तरह का संयोग बनने से। और आप देख सकते हैं यहाँ पर आकर एक हल्का सा आइलैंड बनता हुआ नजर आ रहा है इनकी हार्ट लाइन में। तो लेटर एज में लगभग 65 के आसपास की एज में चलकर थोड़ी दिक्कत हार्ट से रिलेटेड आने की संभावना है और उससे पहले यहाँ पर कुछ ऐसी डाउनवर्ड ब्रांचेस होने की वजह से ब्लड प्रेशर जैसी दिक्कत हो सकती है फिफ्टीज की एज में चलकर, तो इन्हें थोड़ा सा सतर्क रहना पड़ेगा।
बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ माइंड की। आप देख सकते हैं माइंड की लाइन काफी नीचे की तरफ डिप ले रही है, जो यह दर्शाती है कि नेटिव की इमेजिनेशन बहुत ज्यादा रहेगी, कल्पनाशील बहुत रहेगी। अब देखोगे यह रेखा कुछ इस तरह से पूरा नीचे की तरफ चंद्र पर्वत पर पहुंच गई है। ऐसा व्यक्ति अगर कुछ काम करे इमेजिनेशन से जुड़ा हुआ, जैसे राइटिंग का काम है, पोइट्री है, कोई डिजाइनिंग का काम है, कुछ आर्टिस्टिक काम, कोई पेंटिंग वगैरह, जिसमें जिसमें कल्पनाशीलता का इस्तेमाल हो सके, अगर ऐसा काम लाइफ में करता है तब तो यह रेखा कोई दिक्कत नहीं देती। लेकिन इसके बिल्कुल विपरीत अगर ऐसा व्यक्ति कुछ भी आर्टिस्टिक काम नहीं करता, कोई ऐसा काम नहीं करता जिसमें कल्पनाशीलता का इस्तेमाल हो, तब यह रेखा नेटिव को डिप्रेशन या तनाव भी दे सकती है। ऐसे व्यक्ति की मेमोरी बहुत ज्यादा होती है, पुरानी से पुरानी बातें ऐसा व्यक्ति याद रख पाता है, जिस वजह से डिप्रेशन या एंग्जाइटी जैसी प्रॉब्लम्स का सामना ऐसे व्यक्ति को करना पड़ सकता है। लाइफ लाइन की अगर हम बात करें तो लंबी है काफी इनकी लाइफ लाइन, यहां तक इनकी लाइफ लाइन पहुंचती हुई, जिसकी वजह से जो एज है लगभग 80 के आसपास रहने वाली है। मेजर इशू यहां पर नजर नहीं आ रहा। चंद्र पर्वत के ऊपर बहुत सारी रेखाएं ऐसी ऊपर की तरफ बढ़ती हुई, ऐसी रेखाओं को हम यात्रा की लाइंस भी कहते हैं। यह तो इनकी माइंड लाइन है जो लंबी वाली है, उसके अलावा भी काफी और रेखाएं इनके मून के ऊपर नजर आ रही हैं, जिसकी वजह से नेटिव को लाइफ में बहुत सारी यात्राएं करने का मौका मिलता है। लंबी दूरी की यात्राओं के साथ साथ फॉरेन ट्रैवल के चांसेस भी रहते हैं इस तरह की रेखाएं होने से, तो काफी ट्रैवलिंग। उसके साथ साथ यहाँ पर आकर इनको एक आपको एक आइलैंड जैसी आकृति बनती नजर आएगी इनकी लाइन ऑफ लाइफ के बीच में। इस तरह का यहाँ पर जो या शेप बन रही है, इसकी वजह से हेल्थ वीक होने की संभावनाएं 60 के बाद की एज में कुछ दिक्कतें हेल्थ से रिलेटेड फेस करनी पड़ सकती हैं। और अगर हम देखें इनके वीनस माउंट को, यह जो एरिया है वीनस का एरिया है, ओवरऑल उभरा हुआ, यहाँ पर एक हल्का सा तिल का चिन्ह और कुछ आड़ी रेखाएं यहाँ पर नजर आ रही हैं, जिसकी वजह से मैरिड लाइफ में थोड़ी डिस्टर्बेंस, थोड़ी सी इंस्टेबिलिटी रहने की संभावनाएं रहेंगी। लेकिन ओवरऑल वीनस माउंट का उभरा हुआ होना नेटिव को खर्चीला भी बनाता है। ऐसे व्यक्ति जिनका वीनस माउंट उभरा हुआ होता है अपनी लाइफ में हर तरह की सुख सुविधाओं को एंजॉय कर पाते हैं, हर तरह की लग्जरीज को भोग पाते हैं। तो वीनस का यहाँ पर उभरा हुआ होना इनके लिए अच्छा रहेगा, लाइफ में हर तरह की सुख सुविधाएं और धन ऐसे व्यक्ति को मिल पाता है। मनी ट्रायंगल यहाँ पर बन रहा है लेकिन थोड़ा सा खुला हुआ, आप देखेंगे यह तीन रेखाएं चाहिए होती हैं। यह जो रेखा है फेट लाइन है, यह जो रेखा है इसको माइंड की लाइन कहते हैं, और यह जो रेखा है मरकरी लाइन, और उसके साथ साथ यह वाली एक मरकरी लाइन, दो रेखाएं यहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन बीच में से यहाँ पर यह रेखाएं जुड़ नहीं रही हैं। आप देख सकते हैं मनी ट्रायंगल का जो एरिया है काफी अच्छा बन रहा है, लेकिन थोड़ा सा खुला हुआ मनी ट्रायंगल खर्चों को इंडिकेट करता है। ऐसे व्यक्ति के खर्चे इन्हें परेशानी दे सकते हैं।
तो दोस्तों, ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।